रुक रुक के ना देख रुक रुक के। Everybody, रुक रुक के ना देख रुक रुक के।
देख बिना ब्रेक। डाउनलोड तक ऐप।
पैंतालीस लोग मर गए, इसकी तो चिंता और शोक है, किंतु अभी कितने और लोग मरेंगे इसका मुझे और ज़्यादा भी चिंता है। उसका कारण यह है कि उपहार सिनेमा कांड के बाद 20 साल में हमने कुछ नहीं सीखा। किसी भी जगह, किसी भी राज्य में कोई घटना दुर्घटना है तो उसकी जिम्मेदारी उसी राज्य की सरकार के ऊपर है, तो दिल्ली सरकार की जिम्मेदारी है। अगर दिल्ली सरकार सबको बिठाए और वो बैठने से मना करें तब मैं समझूंगा कि पॉलिटिक्स हो रही है। पर दिल्ली सरकार सातों एमपी से बात नहीं करे, एमसीडी से बात नहीं करे, उसको फंड नहीं दे, केंद्र सरकार जो योजना लाए उसको लागू नहीं करे, तो जिम्मेदारी किसकी होगी? ये ब्लेम गेम नहीं है, ये मैं हकीकत बता रहा हूँ। आधे से ज़्यादा पुरानी दिल्ली टूट के मलबे के रूप में नीचे पड़ी हुई है, कोई चिंता नहीं कर रहा है जाके, और आधी अभी टूट जाएगी। और इसी तरीके से लगातार लोग रोजगार की तलाश में जब दिल्ली आते हैं तो आपको पहले से व्यवस्था करनी पड़ेगी ना, उनके रोजगार की, उनके रहने की, उनके खाने की और उनके पीने की। वो दिल्ली सरकार नहीं कर रही है, उनको सिर्फ मुफ्त की घोषणाएं करनी है और कुछ नहीं करना। गलत, गलत, उस इलाके में नहीं चल रही, सारी दिल्ली के अंदर चल रही है। तो इसलिए, और ये पॉलिटिक्स नहीं है, सच बात कहना पॉलिटिक्स नहीं होती। पॉलिटिक्स वो होती है जिसके अंदर आप सच ना कहें और झूठ कहें। क्या मैंने आपको क्या कहा, किसी भी राज्य में कोई भी घटना है उसकी जिम्मेदारी उसी सरकार की है, उसको कैसे रोकना है वो सरकार देखेगी।
कैसे जिम्मेदार है उसको समझाए दिल्ली सरकार? अगर किसी भी बिल्डिंग का निर्माण होता है तो उसमें पूरी जिम्मेदारी उसको रोकने की भाजपा शासित एमसीडी की है। एक भी लिंटल लगता है, ईटा लगता है, कोई निर्माण होता है, भाजपा शासित एमसीडी के अफसर, उसके नेता और पुलिस वाले पहुंच के वहां धनुगाही करते हैं और इस तरह का अवैध निर्माण करवाते हैं। अगर किसी घर में अवैध फैक्ट्री चल रही है तो उसको सील कराने की जिम्मेदारी भी एमसीडी की है। इसमें दिल्ली सरकार का रोल कहां आता है? और अभी आपने देखा प्रकाश जावड़ेकर जी ने दो महीने पहले बयान दिया है कि ना लेबर डिपार्टमेंट से एनओसी चाहिए, ना पोल्यूशन से एनओसी चाहिए, ना इंडस्ट्री डिपार्टमेंट से एनओसी चाहिए। उन्होंने कहा है, केंद्र सरकार के मंत्री ने, उसको देख लीजिए आप। सिर्फ आरोप के लिए आरोप, सिर्फ लाश के ऊपर राजनीति की जो प्रवृत्ति है भाजपा अपनी उस प्रवृत्ति को छोड़ नहीं पा रही है। अरे ये मौका इस बात का नहीं था, ये मौका था कि एक सामूहिक प्रयास कीजिए, आगे भविष्य में कैसी ऐसी घटनाओं की पुनरावृत्ति ना हो, जिस विभाग की जो जिम्मेदारी है उसको वो पूरा करे और दोष तय किया जाए। जो लोग जिम्मेदार हैं इसके लिए उनके ऊपर लापरवाही के कारण हुई हत्या का मुकदमा दर्ज होना चाहिए। मैं तो कह रहा हूं दिल्ली सरकार के फायर विभाग ने स्पष्ट किया, उन्होंने कोई एनओसी नहीं दी, कोई अनापत्ति प्रमाण पत्र इस फैक्ट्री को चलाने के लिए नहीं दिया। फिर भी आरोप लगाना है आम आदमी पार्टी पे, दिल्ली सरकार पे, केजरीवाल पे, इससे इनको फुर्सत ही नहीं मिल रही है।